हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? तो आज हम डिफरेंशियल इक्वेशन में क्वेश्चन लेंगे इनिशियल वैल्यू प्रॉब्लम का। अब देखिए इनिशियल वैल्यू प्रॉब्लम क्या है इसको मैं आपको बताता हूँ थोड़ी देर में। उससे पहले देखिए क्वेश्चन बोला verify that the following, verify that the function defined by y equals to sin x minus cos x where x belongs to R is the solution of the initial value problem dy by dx is sin x plus cos x। अभी देखिए यहाँ पे करना कुछ नहीं है, बहुत सिंपल सा है। ये जो y equals to sin x minus cos x दिया हुआ है, अगर मैं dy by dx निकालता हूँ तो sin का डेरिवेटिव हो जाता है cos और cos का डेरिवेटिव होता है minus sine. Already minus sine है तो प्लस बन जाएगा। तो dy by dx मुझे cos x plus sin x मिल गया, जिसको मैं फ्लिप करके sin x plus cos x मिल सक, लिख सकता हूँ, जो कि मुझे यहाँ दिया हुआ है। तो इससे ये तो समझ में आ गया, ये तो पता लग गया कि ये जो y equals to sin x minus cos x दिया हुआ है वो इस डिफरेंशियल इक्वेशन को सेटिस्फाई करता है, ठीक है। अच्छा, अब इनिशियल वैल्यू प्रॉब्लम क्या है ये, यहाँ पे देखिए जैसे बोला y zero equals to minus one, अब मुझे ये चेक करना है, है ना। जैसे ये y is equal to ये दिया हुआ है y equals to sin x minus cos x, तो मैं यहाँ पे y zero की वैल्यू निकालूंगा। तो मुझे यहाँ क्या करना है, सिर्फ ये जो x है इसको रिप्लेस करना है जीरो से। तो मैं लिख लूंगा sin zero minus cos zero, तो sin zero is zero, cos zero is one, तो जीरो माइनस वन मुझे माइनस वन मिल जाएगा। तो y zero मुझे माइनस वन मिल गया। तो हम लिखेंगे देयरफॉर द इनिशियल, ये जो इनिशियल वैल्यू प्रॉब्लम है इसको हमने वेरीफाई कर लिया, क्योंकि ये इक्वेशन इस डिफरेंशियल इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रहा है। और ये जो वैल्यू है, है ना, यहाँ पे मतलब ये जो मुझे ओरिजिनल इक्वेशन दी हुई है, यहाँ पे जब मैं जीरो पुट करता हूँ तो मुझे एक्चुअली में माइनस वन मिलता है। अच्छा, अब ये जो इनिशियल वैल्यू प्रॉब्लम है इसका मतलब क्या है वो हम इसको थोड़ा समझेंगे। तो प्रीवियस, प्रीवियस क्वेश्चन आपने देखा और वो उसमें जैसे करना तो कुछ नहीं था, बस मुझे मैंने देखा कि हाँ वो डिफरेंशियल इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रहा है, वो जो भी हमने y is equal to दिया हुआ था। मोर ओवर वाई जीरो की वैल्यू जो है वो माइनस वन आ रही है, हमने बस इतना ही किया। ये इनिशियल वैल्यू प्रॉब्लम है क्या, ये मैं आपको बताना चाहता हूँ। अब देखिए d y by d x is equal to मान लीजिए फोर एक्स है, ठीक है। हमने ये देखा था कि जब differential equation, solving a differential equation या फॉर्मेशन ऑफ डिफरेंशियल इक्वेशन, ये सारे टॉपिक्स हमने किए हुए हैं और उसमें हमने ये समझा कि जितने पैरामीटर्स होते हैं उस उतने ही ऑर्डर का डिफरेंशियल इक्वेशन होता है। तो इस डिफरेंशियल इक्वेशन को देख के मैं बता सकता हूँ कि ये इस डिफरेंशियल इक्वेशन में एक ही पैरामीटर होगा, एक ही पैरामीटर मतलब एक ही आर्बिट्री कांस्टेंट, ठीक है। अब मैं चाहता हूँ कि ये जो है किस इक्वेशन को डिफरेंशिएट करके इक्वेशन बनाए, तो उसके लिए मैं क्या करूंगा, इंटीग्रेटिंग बोथ साइड, ठीक है, मैं इसको इंटीग्रेट कर देता हूं तो मुझे वो इक्वेशन मिल जाएगा, हाँ, जिसको डिफरेंशिएट करके मैं इस डिफरेंशियल इक्वेशन पे पहुंचा हूं। तो मैं इसको इंटीग्रेट करता हूं, ये हो जाएगा integral of d y by d x d x is equal to integral of four x d x. मैं इसको with respect to x integrate कर रहा हूं, तो देखिए यहाँ पे डी एक्स डी एक्स सिर्फ डी वाई बचा, ये इंटीग्रल आ जाएगा y, फोर एक्स है मैं फोर लिख लूंगा, x बन जाएगा एक्स स्क्वायर बाय टू, तो ये टू एक्स मिल जाएगा मेरे को बेसिकली टू एक्स स्क्वायर, है ना, प्लस सी। जब भी हम इंटीग्रेट करते हैं तो एक कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन लगाते हैं, तो हम प्लस सी लगाएंगे। और देखिए अब आप हो सकता है पूछें कि यहाँ भी इंटीग्रेट है, यहाँ भी इंटीग्रेट है, तो यहाँ प्लस सी क्यों नहीं लगाया? प्लस सी हम एक ही जगह लगाएंगे, दोनों जगह लगाने की जरूरत नहीं है, ठीक है ना। मान लीजिए मैं यहाँ पे प्लस सी वन करता हूँ, यहाँ पे प्लस सी टू करता हूँ, ठीक है। अच्छा, तो उस सी वन को मैं उधर शिफ्ट करूंगा तो C one minus C two या C two minus C one जो भी मिलेगा वो अगेन एक नया कांस्टेंट मिल जाएगा। इस वजह से हम एक ही जगह प्लस सी करते हैं, ठीक है। दोनों जगह प्लस सी प्लस सी नहीं लिख सकते क्योंकि यहाँ का कांस्टेंट वहाँ का कांस्टेंट डिफरेंट हो सकता है, तो इसलिए बेस्ट प्रैक्टिस हम एक ही जगह जब भी इंटीग्रेटिंग बोथ साइड किया जाता है ध्यान रखिएगा सिर्फ एक ही तरफ हमें प्लस सी लिखना है, दोनों साइड में प्लस सी नहीं लिखना है। अच्छा, वो तो हो गई दूसरी बात। नाउ ये डिफरेंशियल इक्वेशन था, इसको इंटीग्रेट करके मैंने ये निकाला और अब मुझे पता चल गया कि इस इक्वेशन को डिफरेंशिएट करके ये डिफरेंशियल इक्वेशन बनाया गया है। तो ये प्रोसेस आपने समझ लिया कि किसी आ, कोई भी एक डिफरेंशियल इक्वेशन कैसे बनता है, ये हमने पीछे समझा था। और अगर मुझे वापस वो इक्वेशन या वो फंक्शन निकालना है जिससे वो डिफरेंशियल इक्वेशन बना है तो हम क्या करते हैं, इंटीग्रेटिंग बोथ साइड कर देते हैं, ठीक है। ये इंटीग्रेटिंग बोथ साइड और ये इसको फर्दर हम आगे और भी मतलब आगे के टॉपिक्स में हम समझेंगे डिफरेंशियल इक्वेशन में हम कैसे वापस इस इक्वेशन को लाते हैं, उसके क्या क्या टेक्निक्स हैं। फिलहाल के लिए ये तो मैंने देख लिया y equals to two x square plus c मुझे मिल गया। अब ये जो है ये एक जनरल इक्वेशन है क्योंकि यहाँ पे c जो है ये आर्बिट्री कांस्टेंट है, इसकी वैल्यू कुछ भी हो सकती है, it can be one, it can be two, it can be five, ten, hundred, कुछ भी हो सकता है, ठीक है ना। आर्बिट्री कांस्टेंट का यही मतलब हमने समझा था। अब यहाँ पे आ, मैं अगर चाहता हूं, जैसे मान लीजिए मैं आपको क्वेश्चन देता कि भाई y equals to let's say two x square plus three, मैं आपको क्वेश्चन देता है कि y, y दे, देता है कि y equals to two x square plus three, आप इसका डिफरेंशियल इक्वेशन फॉर्म कीजिए। तो आप क्या करते हैं, differentiating both side d y by d x is equal to four x, ठीक है, मिल जाता। अगर मैं आपको बोलता y is equal to two x square plus five और मैं बोलता कि भाई इसका डिफरेंशियल इक्वेशन निकालो, तो इसमें भी आप क्या करते हैं, differentiating both side d y by d x is equal to four x मिल जाता है, क्योंकि कांस्टेंट का डेरिवेटिव हमेशा जीरो होता है। तो देखने वाली बात यह है कि ये इक्वेशन, ये इक्वेशन अलग है, मोरओवर ये इक्वेशन भी अलग है।
इसको भी अगर मैं डिफ्रेंशिएट करता हूं तो मुझे सेम इक्वेशन मिलने वाला है dy by d x equals to four x. अब ये डिफरेंशियल इक्वेशन, ये डिफरेंशियल इक्वेशन, ये डिफरेंशियल इक्वेशन तीनों सेम है। अब अगर मैं चाहता हूं कि आप इंटीग्रेट करके वापस वही इक्वेशन निकालो। अब देखिए जनरल इक्वेशन निकालने में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं डिफरेंशियल इक्वेशन को इंटीग्रेट करता हूं, मुझे ये जनरल इक्वेशन मिल गया। लेकिन मुझे पर्टिकुलरली मैंने आपको ये इक्वेशन दिया था, डिफरेंशिएट करने से ये मिल गया। अब मैं चाहता हूं कि इसको जब आप इंटीग्रेट करके वापस यही इक्वेशन बनाओ, ये पॉसिबल है? अभी तो पॉसिबल इसलिए नहीं है क्योंकि इसको आप इंटीग्रेट करोगे आपको ये जनरल मिलेगा, जनरल इक्वेशन मिलेगा, लेकिन मुझे चाहिए वही पर्टिकुलर इक्वेशन, ठीक है। अब उस पर्टिकुलर इक्वेशन के लिए मुझे एक कंडीशन और देनी पड़ेगी, है ना, एक कंडीशन और देनी पड़ेगी। जैसे कि मैंने बोला let's say y one is equal to five, ठीक है। मैंने आपको apart from d y by d x is equal to four x एक और कंडीशन दे दी कि y one is equal to five. तो अब क्या होगा, मैं जब इस d y by d x equals to four x को इंटीग्रेट करता हूं तो मुझे y equals to two x square plus c मिल रहा है। अब मैं यहां पे क्या करता हूं, y one है ना, y one, यहाँ पे y one का मतलब है, यहाँ पे मैंने x is equal to one जब पुट किया तो y की वैल्यू मुझे फाइव मिली। ध्यान रखिएगा, जब मैंने x की वैल्यू हाँ वन पुट की तो y की वैल्यू मुझे फाइव मिलनी चाहिए। अब इस इक्वेशन में मैं क्या करता हूं, x की वैल्यू वन पुट करता हूं तो ये हो जाएगा टू टाइम्स वन का स्क्वायर प्लस सी, और ये मुझे कितना मिलना चाहिए, फाइव मिलना चाहिए, ठीक है। तो टू वन ज़ा टू, ये हो जाएगा five is equal to two plus c, तो c मुझे मिल जाएगा five minus two and that is three. तो इससे मुझे, है ना, ये जो मैंने सेकंड कंडीशन दी y one is equal to five, इससे मुझे वो जो आर्बिट्री कांस्टेंट है उसकी वैल्यू मिल गई, यानी मुझे पर्टिकुलरली ये इक्वेशन मिल गया। अगर मैं इस इक्वेशन के साथ y one is equal to five देता हूं तो मुझे हर बार यही आंसर मिलेगा, मुझे ये इक्वेशन नहीं मिल सकता। इसके लिए कुछ और कंडीशन होगी फिर, ठीक है ना। तो इनिशियल वैल्यू प्रॉब्लम जो आपको बताया उसमें हम एक कंडीशन और, ठीक है, देते हैं जिससे कि आप उस पर्टिकुलर इक्वेशन को निकाल सको, ठीक है। नाउ ये कंडीशन जो है सिर्फ y1 जरूरी नहीं है, और भी कंडीशंस दे सकते हैं डिपेंडिंग अपॉन कितने आर्बिट्री कांस्टेंट्स हैं। जैसे यहाँ पे ये फर्स्ट ऑर्डर डिफरेंशियल इक्वेशन है क्योंकि यहाँ पे एक ही आर्बिट्री कांस्टेंट था, अगर दो कांस्टेंट होते तो सेकंड ऑर्डर डिफरेंशियल इक्वेशन होता। उस सिचुएशन में मुझे y1 के अलावा एक कंडीशन और देनी पड़ती, क्या वो मैं आगे आपको एक एग्जाम्पल के थ्रू बताता हूँ। अब देखिए, जैसे मान लीजिए आपको बोला है d two y over d x squared minus six is equal to zero for example, ठीक है। एंड uh, जो ओरिजिनल इक्वेशन था वो था y equals to let's say three x square plus a x plus b.
ये ओरिजिनल इक्वेशन था। अब देखिए मैं वेरीफाई तो कर सकता हूँ, इसको मैं दो बार डिफ्रेंशिएट करूंगा, जैसे एक बार डिफ्रेंशिएट करता हूँ मुझे मिलता है dy by d x and is equal to मिलता है थ्री टू ज़ा सिक्स एक्स प्लस ए, और मैं अगर इसको दोबारा डिफ्रेंशिएट करता हूँ d two y by d x squared तो मुझे मिल जाता है सिक्स एक्स का सिक्स। तो ये जो है ये इक्वेशन है, दैट मीन्स ये इक्वेशन इस डिफरेंशियल इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रहा है। अच्छा ये तो हो गया। अब मुझे एक पर्टिकुलर सोल्यूशन चाहिए, जैसे कि ये तो आ, अच्छा ये जो सेकेंड ऑर्डर डिफरेंशियल इक्वेशन है इससे वापस इक्वेशन निकालना ये अभी हमारे ट्वेल्थ के कोर्स में तो नहीं है, ठीक है, लेकिन initial problem, initial value problem point of view से मैं आपको बता रहा हूँ कि आ, मुझे ये इक्वेशन दिया हुआ है। अब मुझे एक पर्टिकुलर सोल्यूशन पर अगर अराइव करना है तो मुझे जैसे प्रीवियस क्वेश्चन में हमने एग्जांपल में y ज़ीरो की वैल्यू दे दी जिससे मुझे हाँ उसके साथ जो आर्बिट्री कांस्टेंट था उसकी वैल्यू पता चल गई थी, है ना, मतलब y के साथ y ज़ीरो या y वन कुछ भी दिया है ना, y वन दिया था, हम सॉरी, ठीक है, y वन दिया था। तो यहाँ पे भी मुझे क्या क्या चाहिए कि एक तो यहाँ पे x की कुछ वैल्यू जैसे y ज़ीरो या y वन ऐसे किसी एक की वैल्यू चाहिए। उसके अलावा या तो मैं इस dy by d x at some point यानी y डैश ज़ीरो या y डैश वन किसी एक की वैल्यू चाहिए। जैसे मान लीजिए अगर यहाँ पे मुझे y ज़ीरो वन दिया है फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, इसी एग्जाम्पल में इसी क्वेश्चन में सपोज मुझे बोला y zero is equal to one and y dash let's say zero is equal to minus two, ठीक है, ये मुझे दिया हुआ है। यही सेम डिफरेंशियल इक्वेशन है और हमने ये तो वेरीफाई कर लिया कि ये इक्वेशन इस डिफरेंशियल इक्वेशन का सोल्यूशन है, माना ये इक्वेशन को डिफरेंशिएट करने से मुझे ये डिफरेंशियल इक्वेशन मिलता है। मुझे a और b की वैल्यू निकालनी है, माना एक पर्टिकुलर सोल्यूशन निकालना है। तो अभी देखिए यहाँ पे y ज़ीरो वन दिया हुआ है, ठीक है ना। मैं यहाँ पे क्या करूंगा कि हमेशा ब्रैकेट के अंदर जो होता है वो x की वैल्यू होती है, तो मैं यहाँ पे x की जगह जीरो पुट कर देता हूँ, ठीक है। तो ये थ्री इंटू जीरो का स्क्वायर जीरो बन जाएगा, a इंटू जीरो जीरो बन जाएगा, प्लस b बच जाएगा, ठीक है। तो y is equal to b, अच्छा y zero is equal to one का मतलब y की वैल्यू यहाँ पे वन है, that means b is equal to मुझे वन मिल गया, ठीक है, इतना तो समझ में आ गया, b is equal to one मिल गया मुझे। अब इसके बाद इसके बाद b की वैल्यू मुझे वन मिल गई। ये देखिए y dash zero is equal to minus two मुझे दिया हुआ है, ठीक है ना। Y डैश मैं आपको बता दूं, y डैश माना dy by d x, ठीक है, इसको ऐसे भी लिखा जाता है। अब देखिए अंदर वाली वैल्यू क्या रिप्रेजेंट करती है, x की वैल्यू। तो यहाँ पे मैं x की वैल्यू क्या करूंगा, जीरो पुट कर दूंगा, तो सिक्स इंटू जीरो इज जीरो, है ना। तो ये हो जाएगा zero plus a is equal to, हाँ, y dash zero is minus two, मतलब ये dy by D x की वैल्यू है, ध्यान रखिएगा ये dy by D x की वैल्यू यानी कि minus two, which gives me a equals to minus two, ठीक है। तो इसका ये मतलब हुआ a की वैल्यू माइनस टू है, b की वैल्यू वन है, तो इक्वेशन जो है वो है three x square minus two x plus one, ठीक है। अब इस इक्वेशन को भी अगर मैं डिफ्रेंशिएट करता हूं तो मुझे यही मिलने वाला है, लेकिन वो एक पर्टिकुलर सोल्यूशन है, ये जनरल सोल्यूशन है। तो ये इनिशियल वैल्यू प्रॉब्लम, जैसे यहाँ पे दो पैरामीटर्स थे तो मुझे दो कंडीशंस और देनी पड़ गई, y zero और y डैश जीरो। ऐसी अगर थर्ड ऑर्डर डेरिवेटिव होता तो मुझे y zero, y dash zero, one कुछ भी, y डबल डैश जीरो या वन, एनीथिंग, है ना, ऐसे तीन वैल्यूज मुझे देनी होंगी जिससे कि मैं उस पर्टिकुलर सोल्यूशन को निकाल सकूं, और इसी को हम इनिशियल वैल्यू प्रॉब्लम बोलते हैं, ठीक है। अब देखिए ये इनिशियल वैल्यू प्रॉब्लम लेते हैं। अब यहाँ पे जैसे आपको दिया हुआ है, show that y equals to x square plus two x plus one is the solution of initial value problem this, ठीक है। तो इनिशियल वैल्यू प्रॉब्लम में होता क्या है, हमें कुछ कंडीशंस दी होती हैं जिसके बेसिस पे हम जो एक्चुअल इक्वेशन है, जैसे देखिए आप यहाँ पे देखेंगे इसमें कोई भी आर्बिट्री कांस्टेंट नहीं है, है ना। अब बिकॉज, uh, ये जो डिफरेंशियल इक्वेशन है ये differential equation of order three है, तो मुझे यहाँ पे तीन कंडीशन, जैसे पीछे मैंने आपको बताया तीन कंडीशन ये ऑलरेडी दिए हुए हैं, तो ये तीन कंडीशन दिए हुए हैं। अगर यहाँ रैंडम कांस्टेंट्स होते भी, मान लीजिए a, x square plus b x plus c, है ना, a x square plus b x plus c, तो वो ए बी और सी की वैल्यू हम निकाल सकते हैं, ठीक है। हालांकि, अ, इसको हमें, अ, सॉल्व कर, ये जो higher order derivative, higher order, uh, differential equations जो है of order two and above, वो हमारे कोर्स में नहीं है। जस्ट यहाँ पे इसको हम सिर्फ वेरीफाई करेंगे, वेरिफिकेशन तक का ही क्वेश्चन है हमारे पास, है ना, उससे ज़्यादा नहीं है। तो मैं इस, अ, इक्वेशन को डिफ्रेंशिएट करता हूँ, यानी d y by d x निकालता हूँ, तो मुझे एक्स स्क्वायर जो है टू एक्स मिल जाएगा, ठीक है। मैं इस इक्वेशन को डिफ्रेंशिएट कर रहा हूँ, राइट। तो एक्स स्क्वायर बन जाएगा टू एक्स और टू एक्स बन जाएगा टू, है ना। एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव टू एक्स होता है, एक्स का डेरिवेटिव वन होता है, साथ में टू लगा हुआ है तो वो ये टू बन गया। वन का डेरिवेटिव जीरो है तो उसको हमने नहीं लिखा। इसी को मैं जब दोबारा डिफ्रेंशिएट करूंगा तो मुझे d two y by d x square मिल जाएगा और, अ, टू एक्स प्लस टू को मैं डिफ्रेंशिएट करूंगा, टू एक्स जो है टू बन जाएगा और टू जो है जीरो बन जाएगा। अच्छा, इसी को मैं फिर एक बार और डिफ्रेंशिएट करूंगा, है ना, तो d three y over d x cube is equal to two का डेरिवेटिव जीरो बन जाएगा। तो ये जो इक्वेशन है वो इस डिफरेंशियल इक्वेशन का सोल्यूशन है, ये तो हमने वेरीफाई कर लिया, ठीक है ना, ये तो हमने वेरीफाई कर लिया। अब मुझे ये इनिशियल वैल्यूज जो है चेक करनी है, तो उसके लिए मैं क्या करूंगा, सबसे पहले y zero equals to one ये हमें दिया हुआ है, तो मैं यहाँ पे y zero equals to one ये चेक करूंगा कि क्या ये वैल्यू इसको सेटिस्फाई कर रही है। तो मैं यहाँ पे क्या करूंगा, जैसे कि मैंने आपको बताया था जो ब्रैकेट के अंदर है वो x की वैल्यू है और ये जो वैल्यू है ये y की है। तो मैं यहाँ पे x की जगह ज़ीरो पुट करूंगा, x की जगह ज़ीरो पुट करूंगा, ठीक है, प्लस वन, ये कितने, कितना मिलना चाहिए, y is equal to one. तो क्या ये सेटिस्फाई कर रहा है? बिल्कुल कर रहा है, ठीक है ना। तो ये पहली कंडीशन ने तो इस इक्वेशन को सेटिस्फाई कर दिया। दूसरा हम देखते हैं y डैश जीरो इज टू। अब देखिए y डैश जीरो, अच्छा y डैश का मतलब होता है dy by D x. अब यहां पे मैं क्या करूंगा, अंदर जीरो है माना यहाँ पे मैं x की वैल्यू जीरो पुट करता हूँ, x की वैल्यू जीरो पुट करूंगा तो मुझे dy by D x है ना, x की वैल्यू जीरो पुट करेंगे तो ये y डैश यानी dy by D x कितना मिलना चाहिए, टू मिलना चाहिए। क्या dy by D x मुझे टू मिल रहा है? बिल्कुल मिल रहा है। सेकेंड डेरिवेटिव जीरो पे टू, अच्छा सेकेंड डेरिवेटिव यहाँ पे कोई x वेरिएबल है ही नहीं, तो सेकेंड डेरिवेटिव जीरो वन किसी भी वैल्यू पे टू ही होगा, तो ये भी हाँ सेटिस्फाई हो रहा है। तो ये इनिशियल वैल्यू प्रॉब्लम को हमने क्या किया, वेरीफाई कर लिया है, ठीक है। तो इसमें सिर्फ इतना ही हमें वेरिफिकेशन करना होता है कि क्या ये जो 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 ये इनिशियल कंडीशंस दिए हुए हैं वो उस वो सेटिस्फाई हो रही हैं या नहीं हो रही हैं। That is all about initial value problem, ठीक है।